RASA International SCHOOL की तरफ से आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है।
नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सभी कुशल पूर्वक होंगे। आज हम अपूर्व अनुभव का आगे के भाग का अध्ययन करेंगे, शेष भाग का अध्ययन करेंगे। इससे पहले हमने पढ़ा कि किस तरह तोतो चान यासुकी चान को अपने पेड़ पर चढ़ाने के लिए प्रयास करती है। वह उसे चुपचाप बिना किसी को बताए पेड़ पर चढ़ाने के लिए आमंत्रित करती है। आज हम पढ़ेंगे इससे आगे। देखिए, तोतो चान यासुकी चान को अपने पेड़ पर कहाँ से पढ़ना है हमको? यहाँ से हमको पढ़ना है। तोतो चान यासुकी चान को अपने पेड़ की ओर ले गई और उसके बाद वह तुरंत चौकीदार के छप्पर की ओर भागी। जैसे उसने रात को ही तय कर लिया था, वह वहाँ से वह सीढ़ी घसीटती हुई लाई। उसे तने के सहारे ऐसे लगाया जिससे वह द्विशाखा तक पहुँच जाए। द्विशाखा उसकी दूसरी शाखा। उसे तने के सहारे ऐसे लगाया जिससे कि वह दूसरी शाखा तक पहुँच जाए। वह कुर्सी से ऊपर चढ़ी और सीढ़ी के किनारे को पकड़ लिया। तब उसे पुकारा, ठीक है। तब उसे पुकारा, ठीक है, अब ऊपर चढ़ने की कोशिश करो। यासुकी चान के हाथ पैर इतने कमजोर थे कि वह पहली सीढ़ी पर भी बिना सहारे के चढ़ नहीं पाया। इस पर तोतो चान नीचे उतर आई और यासुकी चान के को पीछे से धकियाने लगी। अर्थात जो सीढ़ी थी, आप देख रहे हो इसमें किस तरह की सीढ़ी बनी हुई है। ये जो सीढ़ी थी उस पर वह पीछे की ओर धक्का देने लगी, क्योंकि वह पोलियो ग्रसित था, पोलियो से वह विकलांग हो चुका था, इसलिए उसके हाथ पैर कमजोर हो चुके थे, वह सीढ़ी पर भी नहीं चढ़ पा रहा था। कौन नहीं चढ़ पा रहा था? यासुकी चान। यासुकी चान सीढ़ी पर नहीं चढ़ पा रहा था। उसे धक्का देकर ऊपर चढ़ाने लगी। तब पर तोतो चान थी छोटी और नाजुक सी, इससे अधिक सहायता क्या कर सकती थी। यासुकी चान ने अपना पैर सीढ़ी पर से हटा लिया और हताशा से सिर झुकाकर खड़ा हो गया। हताशा दुखी होकर के। तोतो चान को पहली बार लगा कि काम उतना आसान नहीं है जितना वह नीचे वह सोच रही थी। अब क्या करे वह? यासुकी चान अपने पेड़ पर चढ़े, यह उसकी हार्दिक इच्छा थी। यासुकी चान के मन में भी उत्साह था। वह अपने सामने, उसके सामने गई। उसका लटका चेहरा इतना उदास था कि तोतो चान को उसे हंसाने के लिए गला गाल फुलाकर तरह तरह के चेहरे भी बनाने पड़े। अर्थात वो इतना दुखी था कि वह पेड़ पर नहीं चढ़ सकता, वह विकलांग है, इसलिए उसे खुशी करने के लिए उसे अलग अलग तरह के मुंह बनाने पड़े। ठहरो, एक बात सूझी है। वह वह फिर चौकीदार के छप्पर की ओर दौड़ी और हर एक चीज उलट पुलट कर देखने लगी। आखिर उसे तिपाई सीढ़ी मिली। तिपाई सीढ़ी आप देखते हो तीन पैरों की होती है जो, उस पर बैठ के हम घर के काम भी करते हैं। तिपाई सीढ़ी मिली से थामे रहना भी जरूरी नहीं था। वह तिपाई सीढ़ी को घसीट कर ले आई और उस अपनी शक्ति पर हैरान होने लगी। तिपाई की ऊपरी सीढ़ी द्विशाखा तक पहुँच रही थी। आप यहाँ देख रहे हैं तिपाई किस तरह की होती है। देखो बच्चों, ये रही तिपाई। इस तरह से वह आराम से उस पेड़ तक पहुँच रही थी। या देखो अब डरना मत, उसने बड़ी बहन की आवाज़ में कहा कि देखो अब डरना मत, यह डगमगा रही है। यासुकी चाँद ने घबराई तिपाई सीढ़ी को पसीने से तरबतर तोतो चाँद की ओर देखा। उसे भी काफ़ी पसीना आ रहा था। वह पेड़ की ओर देख, पेड़ की ओर उसने देखा और तब निश्चय कर पाँव उठाकर पहली सीढ़ी पर रखा। यासुकी चाँद भी देख रहा था कि तोतो चाँद मुझे पेड़ पर चढ़ाने के लिए कितना प्रयास कर रही है, तो वह भी अब हिम्मत करने लगा उसकी सहायता करने के लिए। यासुकी चाँद ने घबराकर तिपाई सीढ़ी और पसीने से तरबतर तोतो चाँद की ओर देखा। उसे भी काफ़ी पसीना आ रहा था। उसने पेड़ की ओर देखा और तब निश्चय के साथ पाँव उठाकर पहली सीढ़ी पर रखा। आज हम यहीं तक पढ़ेंगे।
तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे। तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।